सुपरमार्केट खाली, सडकें खाली, देखने में कितना रॉकिंग लगता है ना, लेकिन ये करोना वाइरस का जो डर है, ना बाबा ना, ये तो बिल्कुल रॉकिंग नहीं है, इससे शॉकिंग तो कुछ हो ही नहीं सकता, वैसे जैसा रॉकिंग और शॉकिंग हमारा ये हाल लो गया ना वैसा ही कुछ-कुछ हाल है टीवी की दुनिया का भी हाँ पेशे मनुरा जिजगत की रॉकिंग और शौकिंग खबरे कलर्स के जिरे छोटी सदार्नी की महर बन गई है जासूस और कोरोना से बचने के लिए मास लगा कर अपनी बेगुनाही का सबूत ढून रही है तो क्या वाइरस से बचकर चासूस बन कर में हर ढून पाएंगे अपनी बेगुनाही का सबूत ये होगा चोटी सदार्नी का आने वाला ट्विस्ट जिसकी जलक देख लीजे सिर्फ यहाँ पर अपकी ट्रांस्पोर्ट की कंपनी में किक्ते ड्राइवर है? उने को 300 से उपर क्यों? मुझे वो सारे यहाँ चाहिए अभी इसी वक्त हमारे घर पर अटैक हो सकते हैं वी जी मैं कल दो बजे गिंती और आना का व्या करा रही हूँ और इस व्या करोपने के लिए सनु कुछ भी करेंगे इसलिए हम सब को टाइम रहते ही त्यारी करनी हूँ कोरोना वाइरस की चलते हर तरफ हड़का मचा हुआ है लेकिन सुबा सुबा आई एक दुखत खबर मशूर टीवी अभिनेती कृतिका देशाई के पती देव और मशूर एक्टर इम्तियास खान का सुबा सुबा मुंबई में हो गया देहांत इम्तियास खान शोले के मशूर एक्टर आमजद खान के भाई थे और बतौर अभिनेता कई 80s और 90s की फिल्मों में काम कर चुके हैं इम्तियास खान के पिता जायन भी गुजरे जमाने के बड़े अभिनेता थे इस मौके पर टीवी से जुड़ेवे कई लोगों ने इस पर शोग व्यक्त किया हर्याणा की मशूर डांसर और पिक बॉस में अपना जलवा दिखाने वाली सपना चौधरी ने कर लीफ हर्याणा के ही सिंगर वीर साहू के साथ सगाई भई दोनों मिया बीवी हर्याणा से और काफी दुनों से दोनों का फेर चर लहा था लेकिन अब इस आफेर को मिल गई है परिवार की मंजूरी और शादी का एलान भी जल्दी होगा और अब देखते हैं खत्रों के खिलाडी की तिजस्वी प्रकाश का ये पोल डांस भई लगता है खत्रों के खिलाडी करने के बाद इनमें गजब का कॉन्फिडेंस आ गया है और इनके डांस में ये नजर आ बिग बॉस के विजीता सिधार्थ शुकला और बिग बॉस की सबसे एंटेटेनिंग कंटेस्टिन शेहनाज गिल का म्यूजिक अलबल भुला दोंगा का पोस्टर आ चुका है जिसमें शेदो शेहनाज का एक नया अंदास नजर आएगा वैसे शेहनाज गिल के रियालिटी शो में आज शाम क्या होगा खबर आ रही है कि सिर्थीवी के सीरियल इस सुभान अल्ला के अतनान खान ये शोड़ सकते हैं कहानी काफी बदल गई हिरोइन बदल गई लेकिन लगता है अधनान खान अब बोर हो गया है देखना होगा कि अधकान खान इस सीरियल को छोड़त So I really believe that most people use the lack of time as an alibi to not work out and what better time than now we have these forced holidays so make use of this time and this holiday to build up your immunity to build up your strength and this is the best antidote to fight this virus and you don't even have to go anywhere chuck the gym use your stairs I'm gonna show you how I'm gonna show you how I'm gonna show you how